Labrador या लैब्राडोर रिट्रीवर एक प्रकार का शिकारी कुत्ता है। लैब्राडोर कनाडा में सबसे लोकप्रिय नस्लों में से एक है, यूनाइटेड किंगडम और संयुक्त राज्य अमेरिका। कई देशों में एक पसंदीदा नस्ल है, इनकी विभिन्न कार्यों में सहायता ली जाती जैसे अंधों की मदद, सेना,मादक पदार्थों का पता लगने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है, यह एक फैमिली डॉग भी है। इसके अतिरिक्त वे खेल और शिकार कुत्ते के रूप में बेशकीमती हैं। 1880 के दशक के दौरान माल्म्स्बरी के तीसरे अर्ल, बुक्कलेच के छवें ड्यूक और घर के बारहवें अर्ल ने आधुनिक लैब्राडोर नस्ल को विकसित और स्थापित करने के लिए सहयोग किया। वंश को आधुनिक लैब्रेडर्स के पूर्वजों माना जाता है। लैब्राडोर रिट्रीवर्स ने गाइड डॉग बनने में उच्च सफलता दर साबित की है। हाल ही में एक अध्ययन किया गया था कि गाइड कुत्ते बनने के लिए चार अलग अलग नस्लों, Labrador retriever, golden retriever, Labrador retriever golden retriever mix और जर्मन शेफर्ड को कितनी अच्छी तरह प्रशिक्षित किया गया था। इस प्रयोग में जर्मन शेफर्ड के पास इसे पूरा न करने की सबसे अधिक संभावना थी। लैब्राडोर रिट्रीवर्स और Labrador retriever golden retriever mix की सफलता दर उच्चतम थी। हालाँकि लैब्राडोर रिट्रीवर्स के लिए आवश्यक प्रशिक्षण की तुलना में लंबे समय तक प्रशिक्षण से गुजरने के बाद जर्मन शेफर्ड और गोल्डन रिट्रीवर्स की सफलता दर अधिक थी। लैब्राडोर शक्तिशाली और अथक तैराक होते हैं, जो लंबे समय तक सबसे ठंडे पानी को सहन करने की अपनी क्षमता के लिए जाने जाते हैं। पक्षियों को आकाश से गिरने के लिए देखते हुए, जहां वे उतरते हैं और फिर मृत या घायल पक्षियों को खोजने और पुनः प्राप्त करने के लिए अपनी उत्कृष्ट नाक का उपयोग करते हुए शिकारियों के साथ चुपचाप काम करने की उनकी क्षमता ने उन्हें जल पक्षी पुनर्प्राप्ति का राजा बना दिया है। उनका उपयोग पॉइंटिंग और फ्लशिंग के लिए भी किया जाता है और उत्कृष्ट अपलैंड गेम हंटिंग पार्टनर बनाते हैं। काम करने वाली भूमिकाओं में लैब्राडोर की उच्च बुद्धि, पहल और आत्मदिशा का उदाहरण एंडल जैसे कुत्तों द्वारा दिया गया है, जिन्हें प्रशिक्षित किया गया था। यदि आवश्यक हो तो अपने मानव को ठीक करने की स्थिति में व्हीलचेयर का उपयोग करने, उसे एक कंबल के साथ कवर करने के लिए प्रशिक्षित किया गया था और एक आपातकालीन फोन सक्रिय करें। कई लैब्राडोर को पूर्व प्रशिक्षण के साथ एटीएम से पैसे और क्रेडिट कार्ड निकालने में अपने मालिक की सहायता करना भी सिखाया गया है। नस्ल का उपयोग जल बचाव जीवन रक्षा में किया जाता है। यह लियोनबर्गर, न्यूफाउंडलैंड और गोल्डन रिट्रीवर कुत्तों के साथ आज भी उस भूमिका में जारी है। वे कैनाइन लाइफगार्ड के इतालवी स्कूल में उपयोग किए जाते हैं।
Labrador का उपयोग युद्ध कुत्तों के रूप में किया जाता रहा है। वियतनाम युद्ध के दौरान उन्हें मृत या घायल सैनिकों या दुश्मन की स्थिति को ट्रैक करने के लिए स्काउट कुत्तों के रूप में इस्तेमाल किया गया था। कोट लैब्राडोर रिट्रीवर का कोट छोटा और घना होना चाहिए, लेकिन कड़ा नहीं होना चाहिए। कोट पानी प्रतिरोधी है, इसलिए सर्दियों में पानी लेने पर कुत्ते को ठंड नहीं लगती है। इसका मतलब है कि कुत्ते के पास स्वाभाविक रूप से थोड़ा सूखा, तैलीय कोट होता है। स्वीकार्य रंग काला, पीला और chocolate हैं। सिर सिर चौड़ा होना चाहिए और थोड़ी स्पष्ट भौहें होनी चाहिए। आँखें दयालु और अभिव्यंजक होनी चाहिए। उपयुक्त आँखों का रंग भूरा और हेजल है। आँखों के आसपास की परत काली होनी चाहिए। कान सिर के पास लटकने चाहिए और आँखों से थोड़ा ऊपर सेट होने चाहिए। जबड़े जबड़े मज़बूत और शक्तिशाली होने चाहिए। थूथन मध्यम लंबाई का होना चाहिए और बहुत पतला नहीं होना चाहिए। जबड़ों को थोड़ा लटका देना चाहिए और इनायत से पीछे की ओर झुकना चाहिए। शरीर शरीर का शक्तिशाली और मांसपेशियों का निर्माण होना चाहिए। पूंछ और कोट को केनेल क्लब और एकेसी दोनों द्वारा लैब्राडोर की विशिष्ट या विशिष्ट विशेषताएँ नामित किया गया है। एकेसी कहते हैं कि सच्चा लैब्राडोर कुत्ता स्वभाव ऊद पूंछ के रूप में नस्ल की एक बानगी है। स्वस्थ लैब्राडोर आमतौर पर 12 से 14 वर्ष की आयु के बीच रहते हैं। लैब्राडोर पिल्ले आमतौर पर आठ सप्ताह के होने से पहले घर नहीं लाए जाते हैं। यह अपेक्षाकृत कम प्रमुख समस्याओं के साथ एक स्वस्थ नस्ल है। स्वास्थ्य और कल्याण से संबंधित उल्लेखनीय मुद्दों में वंशानुगत विकार और मोटापा शामिल हैं। उनका उपयोग पॉइंटिंग और फ्लशिंग के लिए भी किया जाता है और उत्कृष्ट अपलैंड गेम हंटिंग पार्टनर बनाते हैं।